हेलो बच्चों, आज हम वैद्युत रसायन चैप्टर से बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं, जिसका नाम है vaidhut rasayanik sel. तो vaidhut rasayanik sel बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। क्या होता है vaidhut rasayanik sel? तो vaidhut rasayanik sel एक ऐसी युक्ति या डिवाइस होती है जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करती है। यानी इसके डेफिनेशन में हम लिख सकते हैं कि वैद्युत ऊर्जा वह युक्ति है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करती है, उसे हम vaidhut rasayanik sel कहते हैं। तो vaidhut rasayanik sel का जो मेन एग्जाम्पल होता है वो डैनियल सेल होता है, जिसे गैल्वेनी सेल भी कहते हैं, क्योंकि इसे गैल्वेनी वोल्टा नामक वैज्ञानिकों ने बनाया था, तो इसलिए galvania voltaic cell भी इसे कहते हैं। तो इसकी संरचना से संबंधित कुछ पॉइंट हैं, आपको बता देते हैं। जिस तरीके से हम इसके पॉइंट नोट करते जाएंगे उसी तरीके से इसका चित्र जो है बहुत ही आसानी से सीख जाएंगे। फर्स्ट है पॉइंट है कि इसमें दो पात्र होते हैं। सबसे पहले दो पात्र बनाते हैं हम इसमें। एक पात्र में जिंक सल्फेट का विलयन भरा होता है और इसमें जिंक की छड़ डूबी रहती है। फर्स्ट पात्र है उसमें जिंक सल्फेट का विलयन लेते हैं और जिंक की ही छड़ डुबो देते हैं। दूसरे पात्र में कॉपर सल्फेट का विलयन भरा होता है और इसमें कॉपर की छड़ डूबी रहती है। दूसरा जो पात्र है वो कॉपर सल्फेट के विलयन से भरा होता है और इसमें कॉपर की छड़ जो है डूबी रहती है। नेक्स्ट, इस प्रकार दो अर्ध सेल बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर कि दोनों अर्ध सेलों को एक लवण सेतु द्वारा आपस में जोड़ दिया जाता है। लवण सेतु क्या होता है? तो लवण सेतु यू आकार की कांच की नली होती है जिसमें लवण किसी भी साल्ट जैसे potassium chloride, potassium nitrate, ammonium chloride का विलयन भरा होता है। और फिर इन दोनों अर्धसेलों के इलेक्ट्रोडों को, जो अर्धसेल के इलेक्ट्रोड हैं, इन इलेक्ट्रोडों को गैल्वेनोमीटर से जोड़ देते हैं। अब जैसे कि पॉइंट बताए हैं तो पॉइंट के आधार पर इनका डायग्राम क्या होगा कि सबसे पहले दो पात्र होते हैं, तो हम दो पात्र बनाते हैं। एक पात्र हो गया और दूसरा पात्र हो गया। एक पात्र में जिंक सल्फेट का विलयन, मानो जो फर्स्ट पात्र है, पहला पात्र, तो इसमें हमने विलयन भरा है Z N S O four विलयन, जिंक सल्फेट का विलयन। और इसी में जो है हम जिंक की छड़ एज ए इलेक्ट्रोड के रूप में लगा देते हैं।
ये है जिंक रॉड, जो किसका काम करती है, इलेक्ट्रोड का। इसे हम फर्स्ट पात्र, ये हमारा इधर सेकंड पात्र है। तो सेकंड पात्र में कॉपर सल्फेट का विलयन भरते हैं। इसमें जो सोल्यूशन भरा है इलेक्ट्रोलाइट वो है सी यू एस ओ फोर, और इसमें जो हम रोड डुबाते हैं, जो छड़ होती है वो कॉपर सल्फेट की, यानी जिस लवण का विलयन होता है, जिस साल्ट विलयन होता है उसी साल्ट की जो है रॉड, कॉपर सल्फेट का विलयन है तो कॉपर रॉड छड़, ये किसका काम करती हैं, इलेक्ट्रोड का। ये हमारे इलेक्ट्रोड हैं, जिंक इलेक्ट्रोड, कॉपर इलेक्ट्रोड। और अब इन दोनों सेलों को हम एक यू आकार की नली, कांच की नली होती है यू आकार में, इससे जो है दोनों सेलों को जोड़ देते हैं। और इसके अंदर जो है विलयन भरा होता है वो साल्ट होता है, इसे कहते हैं साल्ट ब्रिज। ये हमारा साल्ट ब्रिज हो गया। इसमें मानो अमोनियम क्लोराइड का विलयन भरा है, या पोटेशियम क्लोराइड का हो सकता है, या पोटेशियम नाइट्रेट का होता है। अब इन दोनों इलेक्ट्रोडों को, जो दोनों इलेक्ट्रोड हैं, इन दोनों इलेक्ट्रोडों को आपस में गैल्वेनोमीटर से जोड़ देते हैं। गैल्वेनोमीटर हो गया, इससे जोड़ दिया है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि हमारे पास एक अर्ध cell Z N Z N S O four का हो जाता है, यानी Z N S O four solution है और उसमें जेड एन की जो है रॉड डूबी है और साल्ट ब्रिज लगा है। दूसरा जो अर्ध सेल है उसमें C U S O four solution है और सी यू यानी कॉपर रॉड डूबी है। तो इस प्रकार जो हमारा सेल प्रदर्शन हो जाता है। इस तरीके से हम सेल को प्रदर्शित करते हैं, या फिर हम इस तरीके से इसको भी ले सकते हैं कि ये जेड एन से Z N two positive salt bridge और सी you to positive से कॉपर सॉलिड। सेल प्रदर्शन हो गया। और जैसे ही इस सेल में यहाँ पर साल्ट ब्रिज जोड़ते हैं तो रिएक्शन हमारी केमिकल रिएक्शन शुरू हो जाती है। तो क्योंकि इसमें हम केमिकल का ही यूज करते हैं, तो जैसे टोटल केमिकल है, केमिकल से जो है इलेक्ट्रिक एनर्जी बनती है, इसीलिए हम इस सेल को हम कहते हैं vaidhut rasayanik sel या Electrochemical cell. और इसमें जैसे ही साल्ट ब्रिज को जोड़ते हैं तो इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह है वो एनोड से कैथोड की तरफ होता है, यानी जिंक इलेक्ट्रोड से कॉपर इलेक्ट्रोड की ओर इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं। और जो धा, धारा है आई, वो इलेक्ट्रॉनों के विपरीत दिशा में बहती है। धारा जो है वो इलेक्ट्रॉनों की विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है। आइए अब क्रियाविधि के बारे में जान लेते हैं। तो क्रियाविधि क्या है कि एनोड पर जिंक का ऑक्सीकरण होता है, इसीलिए एनोड पर माइनस से लिखते हैं। और कैथोड पर C U two plus ion का अपचयन होता है, तो कैथोड को हम प्लस से लिखते हैं। तो यहाँ पर अगर हम डायग्राम बनाते हैं तो उसमें एनोड को जो है बाईं ओर और कैथोड को दाईं ओर लिखा जाता है। कैथोड को पॉजिटिव से, एनोड को निगेटिव से, क्योंकि एट एनोड, एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण किसका होता है, जिंक का, क्योंकि एनोड हमारा किसका बना होता है, जिंक इलेक्ट्रोड का। जिंक इलेक्ट्रोड जो है वो सोल्यूशन में टू इलेक्ट्रॉन त्याग कर जेड एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है, Z N two plus ion बन जाते हैं। तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा इलेक्ट्रॉनों का त्याग होता है उसे हम कहते हैं ऑक्सीकरण। तो यहाँ पर जिंक इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर रहा है तो जो हो रहा है ऑक्सीकरण, इसे कहते हैं ऑक्सीकरण। और कैथोड पर क्या होता है, अपचयन। अपचयन किसका होता है, C U two plus ion का। जो दूसरे पात्र में यानी सी यू एस ओ फोर वाले पात्र में यहाँ पर जो सी यू टू पॉजिटिव विलयन में होते हैं वो क्या करते हैं कि यहाँ से आए हुए इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर लेते हैं। तो इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रोड पर डिपॉजिट होते रहते हैं, तो C U two positive electron को ग्रहण करके सी you solid बनाता रहता है। तो इस प्रकार यहाँ पर सी यू टू प्लस जो है इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करके सी you copper solid बना लेता है। तो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना यानी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन कहलाता है हमारा अपचयन। तो ये हो रहा है यहाँ पर अपचयन। अपचयन होता है कैथोड पर।
और इसकी जो है नेट समीकरण हम लिख सकते हैं कि Z N plus C U two plus zero Z N two plus plus C U. यहाँ पर जेड एन सॉलिड फॉर्म में है, C U two plus aqueous form में है, और इधर जेड एन जो है टू प्लस एक्वस फॉर्म में है और सी you solid है। तो आप देख सकते हो कि इस रिएक्शन में जेड एन का ऑक्सीकरण हो रहा है, कॉपर का अपचयन हो रहा है। तो इसे हम कह सकते हैं जो क्या है हमारी रिडॉक्स रिएक्शन, जो हो जाएगी रिडॉक्स रिएक्शन, इसे हम रिडॉक्स रिएक्शन कहेंगे। तो ये डेनियल सेल की क्रियाविधि की रिडॉक्स रिएक्शन इस तरीके से पूरा हम डेनियल सेल कवर कर लेते हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, डायग्राम सहित है जो आप इसको बहुत बढ़िया से लर्न कर लेना है। बहुत ही आसान भाषा में आप लोगों को समझा दिए हैं। ओके।